Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज मैं आपको बताऊंगी फंडामेंटल्स के बारे में। फंडामेंटल्स जो हैं सेफ्टी के एक वर्क प्लेस के लिए क्या क्या हैं। ठीक है, तो जैसे कि आप सभी को पता है सेफ्टी रखना बहुत ही ज़रूरी होता है एक वर्क प्लेस पे। अब सेफ्टी हम कैसे देख देख के, मतलब ऐसी क्या क्या चीज़ें हम उसमें रखें सेफ्टी में, तो उसके लिए हमें सबसे पहले क्या देखना होगा कि हमारी जो वर्क प्लेस है वहाँ पे सबसे ज़्यादा हैज़ार्डियस कौन सा प्लेस है, पूरे वर्क प्लेस पे सबसे ज़्यादा हैज़ार्ड कहाँ हो सकते हैं। ठीक है, उसके बाद हम देखेंगे कि जो हैज़ार्ड हैं वो किस तरीके के हैं, उनमें हम कैसे सेफ्टी रखें, उनमें हम ऐसी क्या सेफ्टी प्रिवेंशन दें जिसकी वजह से क्या है एक्सीडेंट ना होने पाए। ठीक है, तो मेन चीज़ इसमें क्या हुई कि आपको सेफ्टी तो रखनी है, पर अगर आप सेफ्टी को मेंटेन करके मतलब तरीके से रखें, ऐसा नहीं हो कि मतलब वहाँ कुछ और चीज़ ही की ही ज़रूरत थी और आपने कुछ और चीज़ वहाँ रख दी। ठीक है, अब क्या है, सेफ्टी रखना तो ज़रूरी है ही, पर सही तरीके की सेफ्टी रखना भी बहुत ज़रूरी है। ऐसा ना हो कि आपने कोई और एक्सीडेंट वहाँ हो सकते हैं और आपने कुछ और ही सेफ्टी प्रिवेंशन वहाँ रख रखे हैं, तो ऐसा भी काम नहीं चलेगा। आपको जो भी आप काम कर रहे हैं वो एक सही डायरेक्शन में होना चाहिए, एक सही तरीके से हर चीज़ को किया जाएगा तो ही वो वर्क करेगा। तो फंडामेंटल क्या है, सेफ्टी फंडामेंटल। सबसे पहले सेफ्टी का फंडा यही है कि सेफ्टी रिक्वायरमेंट्स हमें पता होनी चाहिए और सेफ्टी गाइड्स हमें पता होना चाहिए। ठीक है, अगर हमें पता होगा सेफ्टी की रिक्वायरमेंट किस किस प्लेस पे है, कि क्या क्या रिक्वायरमेंट है, कितनी रिक्वायरमेंट वहाँ होंगी, और सेफ्टी की गाइडलाइंस बहुत ही ज़रूरी है जानना। ठीक है, अब ऐसा ना हो कि आपने सेफ्टी तो प्रिवेंट करी है पर वहाँ के लोगों को उसके बारे में जानकारी नहीं है, तो गाइडलाइन मतलब उन्हें सिखाना, गाइड करना भी ज़रूरी है, यानी कि ट्रेनिंग देना। ठीक है, लेक ऑफ ट्रेनिंग से हो सकता है आपका नुकसान हो सकता है। तो क्या है, सबसे पहले जानना कि रिक्वायरमेंट क्या है सेफ्टी की, और उसके बाद गाइड करना, गाइडलाइन जो है सेफ्टी गाइडलाइंस क्या क्या रहेंगी उस चीज़ के लिए। ठीक है, ये सब करके आप क्या है सेफ्टी फंडामेंटल्स जो हैं उनमें आप सेफ्टी को तरीके से रख सकते हैं। ऐसा नहीं होगा फिर कि आपको वहाँ कुछ ज़रूरत किसी और चीज़ की थी और आपने कर कुछ और दिया। तो सेफ्टी फंडामेंटल यही कहते हैं जो भी आप कर रहे हैं जो वो सही डायरेक्शन में जाए, जहाँ सेफ्टी की नीड है, जहाँ रिक्वायरमेंट है, वहाँ सेफ्टी प्रिवेंशन करी जाए और उसकी गाइडलाइंस भी प्रॉपरली दी जाए। क्योंकि ऐसा ना हो कि आपने सेफ्टी तो वहाँ मेंटेन करी पर वहाँ पे क्या है गाइडलाइन, मतलब लोगों को लेक ऑफ नॉलेज की वजह से वो चीज़ वहाँ वर्क नहीं कर पाई। तो ये सारी चीज़ें भी ध्यान में रखनी होती हैं। अब एक वर्क प्लेस है, हैज़ार्ड वहाँ है, अब हैज़ार्ड तो है पर किस तरीके का हैज़ार्ड है, आपने सेफ्टी प्रिवेंशन वहाँ दिया है पर करना कैसे है, जो भी एस ओ पी बनाई है वो कैसे रीड करनी है, कैसे उसके स्टेप फॉलो करने हैं, ये कब समझ आएगा? तभी आएगा ना जब आपने कोई भी नई एस ओ पी बनाई है उसमें इम्प्लीमेंट किया, तो आप जब बताएंगे उनको नॉलेज देंगे, गाइड करेंगे कि इसको इस तरीके से फॉलो करनी है, तभी तो वो हो पाएगा ना। तो ऐसी ही छोटी छोटी चीज़ें जो हैं, जो फंडामेंटल जो सेफ्टी है, fundamental safety जो है वो यही बताता है कि जो आपके फंडामेंटल्स हैं उनमें यही चीज़ें इंक्लूड रहती हैं कि आप इस काम को अगर ऐसे करेंगे तो ज़्यादा बेनिफिट रहेगा, ठीक है। ऐसे नहीं आप करे जा रहे हैं उसको, सेफ्टी की ज़रूरत है तो आपने हर जगह सेफ्टी सेफ्टी रख रखी है, पर रखी तो है, अच्छी बात है, पर वो सही डायरेक्शन भी तो होना चाहिए ना एक उसका। तो यही इसमें बताया गया है। अब बात सेफ्टी की की है तो कहीं ना कहीं सेफ्टी जो है वो वर्क प्लेस पे हेल्थ से रिलेटेड भी है। अब हेल्थ से रिलेटेड है तो हमें हेल्थ पर भी ध्यान देना होगा लोगों की, है ना। अब सेफ्टी जो है वो हमने अपने वर्क प्लेस के लिए कर ली कि हमारी जगह पर ये ना हो, ये ना हो। अब सबसे मेन चीज़ क्या है, हेल्थ ही है वहाँ पे, कि जो भी वहाँ वर्कर काम कर रहे हैं उनकी हेल्थ पर कोई इफ़ेक्ट ना है। तो आपने हेल्थ मैनेजमेंट के लिए क्या किया है फिर सेफ्टी में? फंडामेंटल यही कहता है कि वर्क प्लेस भी सेफ़ रहे और जहाँ वो पर्सन काम कर रहे हैं उनका हेल्थ भी ठीक रहे, सेफ़ रहे, वो भी सेफ़ रहे हर तरीके से। तो हेल्थ हेल्थ मैनेजमेंट आपने उसके उनके लिए क्या कर रखा है वो भी आपको वहाँ रखना बहुत ज़रूरी है। फंडामेंटल्स के तरीके से अगर देखें तो हेल्थ पर भी कोई इफ़ेक्ट नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि उसके सेफ्टी फंडामेंटल्स यही बोलते हैं कि जो भी आप जहाँ भी वर्क कर रहे हैं, जो भी पर्सन वहाँ वर्क कर रहा है, कोई भी हज़ार्डियस सिचुएशन अगर वहाँ होती है तो इस तरीके की सेफ्टी प्रिवेंशन एटलीस्ट दी जाए कि उनको कोई इंजरी हो तो वो वैसे तो हो ही ना, और इनकेस होता भी है तो उन्हें तुरंत फर्स्ट एड प्रोवाइड करा दिया जाए। तो सबसे पहले तो फर्स्ट एड की बात तो बाद में आती है, पहले हम प्रिवेंशन ही देते हैं। तो उसके तरीके से फंडामेंटल के अकॉर्डिंग हम क्या कैसे कर सकते हैं। तो देखिए, हेल्थ एंड सेफ्टी मैनेजमेंट जो फंडामेंटल है उसके हेल्थ सेफ्टी प्रिंसिपल्स ये कहते हैं कि जो भी आप जॉब कर रहे हैं उसे पहले सेफ्टी से प्लान कर लें, ठीक है। कोई भी आप ऐसी हज़ारियस सिचुएशन देख रहे हैं तो तुरंत रिपोर्ट करें, ठीक है। हज़ार्ड है उसे आइडेंटिफाई करें इंजरी होने से पहले, ठीक है। अनसेफ एक्ट कहीं बन रहा है, कंडीशन अगर बन रही है तो वो उसको बताएं और उसे ठीक करने की कोशिश करें, ठीक है। एक्सीडेंट्स अगर हो रहे हैं उनकी रेगुलर रिपोर्ट करें। याद रखें कि हमेशा जो भी एम्प्लॉय, कोई भी वर्कर काम कर रहा है तो जो भी वो काम कर रहा है उसे प्रॉपरली वो अपनी जॉब कर रहा है या नहीं, ये सारी चीज़ें इंस्पेक्शन से ही पता चलेंगी। तो समय समय पर ये सारी चीज़ें करना बहुत ज़रूरी है। तो हेल्थ एंड सेफ्टी मैनेजमेंट यही कह रहा है कि जब आप कहीं भी वर्क कर रहे हैं तो सेफ्टी तो आपको प्रिवेंट कर दी गई है, पर अब क्या काम किसका बचा है? प्रिवेंशंस आपके पास हैं। अब जो वर्क कर रहा है जो भी पर्सन, उसको भी तो ना पता होना चाहिए कि कैसे करना है ये काम। तो उसके लिए ट्रेनिंग प्रोवाइड करना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि फंडामेंटल में बताया गया था safe safety requirement and safety guidelines, ठीक है। फिर उसके बाद भी अगर वो उस चीज़ को इम्प्लीमेंट नहीं कर रहे हैं, रेगुलरली उसे यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो क्या होगा, एक्सीडेंट हो सकते हैं। तो इसीलिए टाइम टाइम पर उन्हें ट्रेनिंग दें, उन्हें बताएं कि अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो इस तरीके का लॉस आप हो सकता है, आपको हेल्थ का लॉस हो सकता है। तो ट्रेनिंग से एक अंदर क्या है, एक नॉलेज जनरेट होती है, एक सेफ्टी सेफ गाइडलाइन से उनको पता चलता है कि नहीं, सेफ्टी भी बहुत ज़रूरी है। तो ये सारी चीज़ें अगर आप टाइम टाइम पर उनको बताते रहेंगे तो क्या होगा, एक्सीडेंट्स कम होंगे और सेफ्टी फंडामेंटल्स जो है वो प्रॉपरली फॉलो कर पाएंगे, ठीक है। तो ये सेफ्टी फंडामेंटल इसलिए बताया गया कि इसमें ये दो चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। क्या होता है, सेफ्टी तो आपने रखी पर उसको अगर तरीके से नहीं रखी तो कोई सॉल्यूशन ही नहीं निकलेगा। तो उसमें यही बताया गया है कि जब भी आप सेफ्टी रखें तो दो चीज़ों की तरीके से रखें, कहाँ रिक्वायरमेंट है और उनकी गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो ये आज मैंने आपको सेफ्टी फंडामेंटल्स के बारे में बताया। So thank you.